स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं एक और काफ़ी बड़ी अपडेट, और वो अपडेट है कि अपने गोरखपुर महानगर में लॉन्च होने जा रही है एक और काफ़ी बड़ी ग्रुप हाउसिंग परियोजना जिसका नाम है Greenwood group housing project by Gorakhpur development authority. तो आज मैं आपको इसी प्रोजेक्ट पर काफ़ी सारा अपडेट मैं देने वाला हूं। और वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको आगे भी गोरखपुर के डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलती रहे। तो इस प्रोजेक्ट पर पहली अपडेट ये है कि ग्रीनवुड ग्रुप हाउसिंग परियोजना को जो है यूपी रेरा के तरफ से मंजूरी मिल चुकी है और अगले 10 से 12 दिन के अंदर अंदर जो है इस परियोजना में फ्लैट्स की बुकिंग भी शुरू कर दी जाएगी। तो ये काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। और सबसे खास बात यह है कि इस प्रोजेक्ट के अगर लोकेशन की अगर बात की जाए तो अपने गोरखपुर महानगर के सबसे पॉश एरिया में से एक तारामंडल एरिया में ही जो है कि इस प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन वर्क भी जो है कि शुरू कर दिया गया है। गोरखपुर विकास प्राधिकरण की तारामंडल क्षेत्र की महत्वाकांक्षी ग्रीनवुड आवासीय योजना के लिए पंजीकरण जल्द शुरू होगा। मिवान शटरिंग कंस्ट्रक्शन तकनीक पर तकनीकी पर आधारित इस परियोजना को राज्य रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी रेरा के चेयरमैन संजय भूसरेड्डी ने स्वीकृति प्रदान कर दी है और जल्द ही रेरा का रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र भी मिल जाएगा। राप्ती नगर विस्तार टाउनशिप एंड स्पोर्ट्स सिटी परियोजना में फ्लैट्स और प्लॉट्स की बुकिंग से पहले इस ग्रीनवुड ग्रुप हाउसिंग परियोजना में ही बुकिंग शुरू होने जा रही है। प्राधिकरण ने ई टेंडर से निर्माण एजेंसी तय करके मार्च से ही काम भी शुरू करा रखा है। सितंबर 2026 में इस परियोजना को पूरा भी कर लिया जाएगा और इसके साथ साथ ये जो प्रोजेक्ट है 14 फ्लोर तक इसमें फ्लैट्स की बुकिंग हो सकती है और टोटल टेरेस फ्लोर को जोड़ दिया जाए तो 15-15 फ्लोर के आठ टावर होने वाले हैं और इसमें थ्री बी एच के के 300 फ्लैट होंगे तो वहीं चार बी एच के के एक सौ उन्यासी यानी वन सेवेंटी नाइन फ्लैट होंगे। कुल फ्लैटों की संख्या चार सौ उन्यासी होने वाली है और इसकी लागत की बात की तो 326 करोड़ रुपए इस परियोजना पर खर्च हो रहे हैं। और इस परियोजना में एक खासियत और है कि इस पूरे कैंपस में जो है कि एक स्विमिंग पूल भी मिलेगा। स्विमिंग पूल के साथ साथ इस प्रोजेक्ट में जिम की सुविधा रहेगी, जिम के साथ इसमें क्लब की भी सुविधा रहेगी। यानी कि जो एक बड़ा प्राइवेट बिल्डर अपने प्रोजेक्ट में जो भी सुविधा प्रदान करता है सेम वही चीजें जीडीए भी अपनी इस परियोजना में देने जा रहा है। और ये जो आप इमेज में देख पा रहे हो ये बिल्डिंगें बनने के बाद कुछ इसी तरह से दिखाई देंगी। काफ़ी शानदार, काफ़ी लग्जरियस लुक जो है कि इस ग्रुप हाउसिंग परियोजना को दिया जा रहा है। और अभी तक जीडीए यानी गोरखपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी के तरफ से इतना बड़ा प्रोजेक्ट अभी तक लॉन्च नहीं किया गया था, लेकिन जीडीए भी अब बड़ी-बड़ी परियोजनाएं भी अब लॉन्च करने लगा है। और बड़ी परियोजना कहने का मतलब यह है कि जीडीए अभी तक इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें नहीं बनाता था, लेकिन अब जीडीए भी हाई राइज बिल्डिंग सब बनाने लगा है। और इसी के साथ साथ अपने गोरखपुर में अभी जो जीडीए है अब प्राइवेट बिल्डर्स को भी अब टक्कर देने लगा है। और इस ग्रुप हाउसिंग परियोजना में ये जो आप इमेज में देख पा रहे हो, इसमें इसको देखकर आप आसानी से समझ सकते हो कि कितना कितने स्क्वायर फीट एरिया का जो है कि फ्लैट होने वाला है। थ्री बी एच के और टू बी एच के का फर्स्ट फ्लोर से लेकर चौदह फ्लोर तक के जो भी फ्लैट्स होने वाले हैं, कितने कितने एरिया के होने, होने वाले हैं, आप इस इमेज में देखकर भी समझ सकते हो। तो वहीं एक और अपडेट है, वो अपडेट है Gorakhpur industrial development authority GIDA की तरफ से कि ये कि गीडा के सेक्टर 11 में कालेसर जीरो पॉइंट के पास लगभग 200 एकड़ एरिया में टाउनशिप विकसित किया जा रहा है और उसका नाम है कालेसर इंटीग्रेटेड टाउनशिप। इसमें रेजिडेंशियल प्लाट के साथ साथ कमर्शियल प्लाट की भी बुकिंग बहुत जल्द शुरू होने वाली है। और एक और नई अपडेट ये आई है कि इस टाउनशिप में भी बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स भी बनने जा रही हैं। चूँकि गीडा ने अपने तरफ से जीडीए यानी गोरखपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी को ये ऑफर किया है कि, कि वो भी इस परियोजना में फ्लैट्स बना करके सेल कर सकती है। तो ये भी काफ़ी अच्छी अपडेट है कि अब अपने गीडा एरिया में भी बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स भी अब बनते हुए बहुत जल्द दिखाई देने वाली हैं। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को शेयर करने की भी कोशिश कीजिएगा ताकि लोगों तक ये बात पहुंच सके कि गोरखपुर में अन्य भी कई सारी नई नई रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स की लॉन्चिंग होने जा रही है। बट गाइज फिलहाल तो अब हमें इंतज़ार है Greenwood group housing project जो कि जीडीए की तरफ से लॉन्च किया जा रहा है। अगले 10 दिन के अंदर अंदर उसमें फ्लैट्स की बुकिंग भी शुरू कर दी जाएगी और क्या-क्या कीमत होने वाला है, अब फाइनल प्राइस जो है अब ये तो लॉन्चिंग के समय ही पता चलेगा। तो आज इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।